हलो दोस्तों नमस्कार मेरी इस यूटूब चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बनवज स्वागत करता हूं दोस्तों इस वीडियो में मैं तीन ऐसे स्टॉक्स लेके आया हैं जिनको हम नेक्स टेडिंग ने में ट्रेड कर सकते हैं वाच लिस्ट में अपना लगा सकते हैं रिजन मैं किलियर करने वाला हूं इन सभी स्टॉक्स के उपर का पहला स्टॉक्स है हमारे सामने दोस्तों हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेट हमारे सामने पहला स्टॉक है हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेट इसके उपर का रिजन मैं कि मार हो रहा है इस तरीके का और अगर यह ब्रेक आउट करता है तो हमको उपर के लेवल में बहुत अच्छे टार्गेट देखने को मिल सकते हैं इसलिए हमने इसी स्टॉक्स को चुना हुआ है देखने लिए अपने वाज लिष्ट हम इसको रख सकते हैं तो हम इस इसी स्टॉक्स के उपर दुस्तों बाइंग करके जा सकते हैं हमारा बाइंग रहना चाहिए 174 रुपय का 122 हो सकता है इस दवरAnn अगर आता है इस्तॉक से उपर देखने को अधर्वाइज वन तक तो जा सकते हैं अगर breakout अच्छे value के साथ मिलता है हमको तब stoppers दोस्तों हम इस दवरान इस trend line के अंदर का ही लगाएंगे इसलिए मैंने इस आसपास के price को चुना हुआ है stoppers के लिए 168 का correct reason हो गया clear इसमें अब हम एक और लगा के देखेंगे few onasi दोस्तों हम इसमें few onasi लगा के देखेंगे कि जो retracement कि जो retracement आना था क्या वह आ चुका है proper वे में कहां तक का retracement आया है स्टॉक्स के उपर एक up move आने के बाद तो मैंने few onasi लगाया यह low level से few onasi हमने रोकिया है यहां से और अभी का जो correction point है यहां से यहां तक का इसको आप देख पा रहे होंगे यहां से लेके जो correction point आया है हुआ यहां तक का है इसका जो percentage है हुआ यह देखिए 0.5 मतलब 50% का correction इस stocks ने लिया हुआ है और यहीं से अब एक अच्छे volume के साथ बड़ा सा green candle के साथ हमको closing देखने को मिला है इस कारण के वज़े से हमने इस stocks को next trading day के लिए रख रहे हैं बाइंग करके जा सकते हैं हमारे level में आता है तब correct है इन सभी को मैं हटा देता हूँ अग आपको समझ में आ चुका होगा अब हम चलेंगे हमारे अगले stocks क हो गया अगला stock के और हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों दूसरा stocks हम ले क्या हैं दोस्तों DCB bank limited छोटा सा stock से current market price अभी 211 रूपय का हमें देखने के मिल रहा है इस stocks ने भी काफी अच्छे से breakout किया है अपने कफित handle pattern को यहां से अगर आप इसको लेंगे तो यहां से कब बनता है इस पॉइंट से इस तरीके से लेते हैं अगर आप इस तरीके से तो एक कब बनता है कब बनने के बाद यहां से पर एक handle pattern बना सेम पटन है पिछले stock से उपर जो पटन देखने को मिला उसी तरीके से पहला point second point है दोस्तों कि यहां से यह जो trend line चल रहा था यह देखिए इ यहां से एक जो एक trend line के सारे downtrend में ही चल रहा था उसने इस trend line को बहुत अच्छे से green candle के साथ में अच्छा value के साथ में इस trend line के उपर जाके close करते हुए हमें देखने के मिल रहा है पिछले दिन का जो candle है वह तो अगर यह सस्टेंड हो पाता है upper level में तो हमको buying मिल जाएग इस stocks के उपर भी आज पिछले दिन के candle के closing के high price के उपर निकलता है तब correct मतलब हम इस stocks को buying करके जा सकते हैं इस level के उपर आज इस candle का closing price है उस level को अगर यह निकालता है तो हम buying करके जा सकते हैं हमारा target दोस्तों हो सकता है 108 रूपय का और दूसरा target हम 122 रूपय तक रख सकत हैं मतलब हमारा target इस point तक रह सकता है पहला target हो जाएगा और दूसरा point हमारा 122 रूपय का हो सकता है इस आसपास का यहां से यहां का यह हमारा दूसरा target हो जाएगा तो दूस्तों region clear है pattern clear है trend line का सहारा लेते हुए यह stock काफी दिनों से नीचे ही था नीचे रहने के बाद पह होने का एक अनुमान है तो अच्छा moment हो सकते हैं इस stocks की उपर भी आप अपने watch list में रख सकते हैं and view कर सकते हैं live trading के अंदर correct अब हम दोस्तों हमारे चलेंगे अगले stocks की उपर तिसला stocks हैं हमारे सामने दोस्तों Tata Steel BSL Limited यहां भी same scenario आपको देखने को मिलेगा दोस्तों और पिछले दिन ही इस ने इस trend line को break करके उपर closing दिया है और उपर closing देने के बाद हमको जो संकेत निकल के आ रहा है वह है अपर side के लिए अप यह निकल सकता है तो इसलिए हमने इस stocks को चुना हुआ है काफी दिन के बाद यह side watch button में बना रहा बनने के बाद breakout मिला हमको तो हम इस stock को पिछ़ले दिन के high price के उपर buying करके जा सकते है हमारा price होगा दोस्तोंँ 37 के ऊपर यह stock निकलता तो हम इसको buying करके जा सकते हैं मतलब पिछले दिन का केंडल के क्लोजिंग प्राइज के हाई प्राइज के उपर निकलता है तब हम इसको बाइंग करके जा सकते हैं इस दवरान हमारे जो टार्गेट निकल के आ रहे हूं इंट्राडे के लिए लेवल सहोंगे दोस्तों 99.5 रुपीज का सकेंड टार्गेट और टार्गेट हमारा जो रहागा वह 109 का हो सकता है दोस्तों इस स्टॉक की उपर तो ये तो हो गए हमारे लिए इंपोर्टेंट स्टॉक आप इन सभी स्टॉक को स्विंग ट्रेट के लिए भी वाच लिस्ट में रख सकते हैं एंड वीउक कर सकते हैं और कुछ सीख सकते हैं दोस्तों इसके साथ भी क्योंकि काफी अच्छा ब्रेकाउट हमें देखने को मिल रहा है इन तीनों स्टॉक की उपर अभी अब हमको इंटाडे में दोस्तों कौन से कंडिशन में इनी स्टॉक की उपर इंटर नहीं करना है इस बात को थोड़ा सा देख लीजिए अगर करने के बाद यह फीर से ऐसे करके continue करेगा अपने trend को तो इंटाडे में हम फस सकते हैं इसलिए gap up अगर हो जाता है बहुंच जादा तो हम इसको avoid कर सकते हैं correct same point second stock सी उपर भी रहेगा अगर बहुंच जादा इस आसवासी gap up हो जाता है तो पूरा chance रहेगा कि यह reject करेगा rejection के बाद यह upper side का वापस से level को दिखाएगा हमको तो इस point को ध्यान में रखना है यहां भी same scenario रहेगा यहां तो breakout हुआ ही नहीं अगर breakout होता है तो हमको moment देखने को मिलेगा upper side का अगर नहीं होता है तो यह इस range में वापस से घूम सकता है तो बिना हड़ बढ़ा हमको trade लेन और fund को अपना lose कर डालेंगे तो फिर आप market से automatically बाहर हो जाएंगे तो इन छोट छोटी बातों को आप ध्यान में रखेंगे और हमारे जो दिए जा रहे हैं इस stocks हैं उनको आप watch किजिए सीखिए इससे कुछ important points हैं उन points को आप note out किजिए तो दोस्तों इस video में इतना ही video आ कैसा लगा कॉमेंट करके एक बार जरूर बताएगा चैनल पर पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को ओन करना पिलकुल मत भूलिएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद